हम वह एक हम बनाएंगे आइस क्रीम तो आज में आप लोक लिए आइसक्रीन की रेसेपी लेख्यु और इस क्रेम कو हम सि anxious बनाईगे तीन इंड़िडियंट्स की मदद से यागि कि हम इसमें टीनी चीज ऑप का यूस करेंगे तो इस ऐस्ऌीLove को बनाना बहुत ही जादा ऐजी है तो चलिए देखते हम कैसे इस ऐस्ऌीFream को बनाएंगे तो इसके लिर सबसे पहले हम यहाँ रख दिंग के एक पैन थोड़ा बड़ा और मोटा पैन रखेंगे यहां पर अब हम इस पैन में डाल देंगे एक लीटर फुल फैट मिल्क अगर आपको फुल फैट मिल्क ना हो तो आप दूसरा मिल्क भी यूज़ कर सकते हैं ज़रूर ही नहीं आपको एक बाद यहां पर ज़रूर दियान रखनी ह दूद में पानी बिल्कुल भी नहीं होना चुए यानि उसमें पने पानी मिक्स नहीं किया हो वही वाला दूद लेना है तो अब यहां पर देख सकते हैं कि हमारे दूद में जो है उबाल आने लगा है तो हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे सबसे पहले कि यहां प्षीट देखने इसे अब चलाते रहेंगे बीच भीच में हम इसको इसको बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है हर थोड़ी देर में इसे चलाते रहेंगे गैस दूद एक बार बॉइल हो चुका है तो दूद बहुती गरम हो चुका है तो भीच भीच में चलाते रहेंगे ताकि जो हमारा दूद है वह कड़ाई से निकल के बाहर ना आ जाए तो अब अच्छी तरह से थोड़ा से उबाल लिया है तो अब यह इसमें डाल देंगे एक टे से इसमें बताओंगे कि कौन सी दूसरी चीज जो यह पी तरह से ऑप्चनल है इसलिए मैं ने अपर कहा था कि सिर्फर सर्फ थीन इंडरियंट्स की मदद से बनाया सकता है क्योंकि इसमें दो इन्ग्रियंट्स हैं उसे उसे आप यूज नहीं भी करेंगे तो चलेगा तो हमने आप एक कास्टाड पाउडर लेलिया है हमने आप यहाद यह तो कोई भी फ्लेवर का कस्टाड पाउडर यहां पे ले सकते हैं कोई भी आप ऑड़ेगे ऐसे हमें हम से साइड में रख देंगे कि इसे हमें अभी करना है थैसे भाल में नहीं करना है तब अश्य तरहें जबें PERbenा कि रुदायन ररे हैं थैके हम कि दूद क essen यहाई है Hij क忘 selनले कि हम अब यहाई मुझें रिवारा हां और डाल दो 1 काट काट करें जो हैं अगर मोड़ आजài मसीन के परब से और को से अज़सी तरह मिक्स कर लिए अब यहां कर लेंगे लग बख 15-20 के लिए आप देह सकते हैं 15-20 你 कि इसमें हम ढूइल हमारा तैयार कीया हुआ अच्छी तरह से मिख्स करके क्योंकि कस्टर्ड जो नीचे की तरफ चल जाता है तो एक बार मिक्स करके फिरिस में डाल देंगे इसी के साथ में एक हमने बारी कटेवे बादाम ज़ो की यहां पर वर से उप्छनल तो यहां पर पूरी तर यह लिए जो है चमITY अधि अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे इसमें वरे सारी इंगने में इसडाल दीए यहां पर आप अ बस हम इसे थोड़ी देर के लिए बॉइल करना है जादा बॉयल नहीं करेंगे लगबग एक से दो मिनिटी अब हम इसे बॉयल करेंगे और साइट पे से जो मलाई लगती जा रही है वो इस उतारते जाएंगे और आप ध्यान रखे जब हम इसमें कस्टरड पाउडर डाल देंगे उसके बाद हमें इसे low flame पे ही boil करना है high flame पे boil नहीं करना है तो चलिए अच्छी तरह से mix कर देंगे अब हम यहाँ पे गैस का flame off करेंगे और off करने के बाद हम यह ऐसे लगबग 15-20 मिनिट के लिए चलाते रहेंगे करने के बाद अच्छी ज़रा से मिक्स करते रहेंगे ताकि यह ठंडा हो जाए और आप यह पर देख सकते हैं हमने इसे चला-चला के ठंडा कर लिया है और यह कितना घाडा हो चुका है इसे के साथ में अब हम यह पर ले लेंगे पॉप्सिकल स्टिक्स यानि कि पॉप्सिकल मोल्ड तो हमने आप मोल्ड ले लिया है अगर आपके पास मोल्ड ना हो तो उसके लिए भी मैंने आपको एक अल्टरनेटिव चीज बताई है आगे उसके लिए आपको वीडियो आगे देखना पड़ेगा तो चलिए इसमें डाल देते हैं हमारी यह जो तयार किया हो मिक्स का मतब लिए अजी तरह से डाल देंगे उसके श्ब्साला कि सकता है तो चलिए अच्छी तरह से डाल दिए अब हम इसे बन कर देंगे अगर आपके पास यहां पे मोल्ड नहीं हो गाइन तो इसकी जगे आप यहां पे कोई भी एराट राफी प्लास्टिक का बॉक्स होगा इसके अंदर भी अपनी आइसक्रीम का मिक्स डाल दें और अब इसे कवर करने के लिए हमने आप ले लिया है फॉयल पेपर आप इसके क्लिंग रेप भी यूज़ कर सकते हैं तो फॉयल पेपर लगा के अब इसे रख देंगे फ्रीजर में तो इन दोनों चीज़ों को हम रख देंगे फ्रीजर में लग बग 10 गंटों के लिए और मुस्ट दस गंटों के लिए तो हम इसे रखना ही पड़ेगा तो चलिए आप एक बॉक्स ले लिया है जिसके अंदर हमने डल दिया है पानी अब हम इसके अंदर डाल देंगे हमारी आइसक्रीम अच्छी तरह से निकलके तयार है तो देखा आपने कितना इजी है इस आईसक्रीम को बनाना सिर्फ और सिर्फ तीन इंडिएंट्स की मदद से आप इस आईसक्रीम को अपने घर पर बना सकते हैं तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो मुझे कॉमें करके जरूर बताना इसके साथ में चैनल को सब्सक्राइब जरूर करने रहा और वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलना